कहानी की शुरुआत में हम सिद्धार्थ मेनन को देखते हैं, जो उठकर नहा धोकर तैयार हो जाता है, क्योंकि आज इसका फुटबॉल मैच है और सिद्धार्थ की माँ की आज एक डील होने वाली है, इसीलिए वो किसी से बात कर रही होती है। तभी सिद्धार्थ की माँ उससे कहती है कि वो अपने साथ अपने छोटे भाई आदि को भी ले जाए, लेकिन सिद्धार्थ मना करते हुए कहता है कि वो आदि को नहीं ले जा सकता है, क्योंकि वो तो खुद टीम से बाहर रहता है, यानी कि उसे खेलने का मौका ही नहीं मिलता है। और अगर उसका छोटा भाई मैच के अंदर उसे चीयर करने आएगा तो सबको कैसा लगेगा। लेकिन सिद्धार्थ की माँ कहती है कि आदि भी उसके साथ जाना चाहता है, उसे ले जाने में क्या प्रॉब्लम है। तभी आदि भी स्कूल जाने के लिए तैयार होकर आ जाता है और उनकी माँ उन्हें कहने लगती है कि आज उन्हें डील के लिए पुणे जाना है, इसीलिए वह एक दिन उसके बिना रह पाएंगे, क्योंकि ये दोनों भाई अक्सर झगड़ा करते रहते हैं और इनकी माँ को चिंता होती है कि अगर वह बाहर गई तो फिर ये झगड़ा करने लग जाएंगे, इसीलिए वो दोनों से पूछती है कि क्या वे उनके बिना रह पाएंगे। तब सिद्धार्थ कहता है कि हाँ, वह मैनेज कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और वे झगड़ा नहीं करेंगे। लेकिन सिद्धार्थ अपनी माँ को कहता है कि क्या वे कार ले जा सकता है, क्योंकि आज तो उसका लाइसेंस भी बन गया। लेकिन उसकी माँ मना कर देती है क्योंकि वो काम से जा रही है, इसीलिए उन्हें अपने बेटों की चिंता रहेगी और वे बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं होगी, इसीलिए वो उन्हें मना कर देती है। लेकिन उसे प्रॉमिस करती है कि जब वो काम से वापस आ जाएगी तब वह वीकेंड मनाने जाएंगे, तब सिद्धार्थ ही ड्राइव करेगा। अब सिद्धार्थ अपने भाई के साथ ऑटो में बैठकर स्कूल जाने लगता है। तभी सिद्धार्थ उससे पूछता है कि तुझे सुबह सुबह मैच देखने के लिए क्यों आना है। तब आदि उसे बताता है कि यह स्कूल का आखिरी मैच है जो कि ग्लोबल स्कूल के अगेंस्ट है और मैच देखने के लिए तुम्हारे सीनियर्स बैच की लड़कियां भी आएगी, जिनमें से किसी न किसी के साथ सेटिंग में बिठा लूंगा और फिर उनके साथ जूनियर होकर भी अगले हफ्ते फ्रॉम में जाऊंगा और फिर मेरे दो साल सेट। लेकिन सिद्धार्थ को इन सारी चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं होता है और वह नहीं चाहता है कि उसका भाई मैच देखने के लिए आए और सिद्धार्थ तो प्रॉम के अंदर भी नहीं जाएगा। लेकिन आदि कहता है कि तुम्हें प्रॉम के अंदर जाना चाहिए, कोई तो होगी जिसके लिए तुम प्रॉम के अंदर जाना चाहोगे। तभी वह नताशा अग्रवाल लड़की का नाम लेता है जिसके ऊपर स्कूल के सारे लड़के लट्टू होते हैं, क्योंकि वह स्कूल की पॉपुलर लड़की है जो कि आदि की क्लास के आधे लड़कों का क्रश है। इसके बाद ये अपने इंटरनेशनल स्कूल ऑफ मुंबई के अंदर पहुंच जाते हैं, जहां कोच सभी प्लेयर्स को समझाते हैं और मोटिवेट करते हैं कि हम ग्लोबल स्कूल से पिछले तीन साल से हारते आ रहे हैं, लेकिन ये मैच हमें किसी भी हालत में जीतना होगा। और वे सभी प्लेयर्स को यही बात कहते हैं कि बॉल सिर्फ कबीर को पास करनी है क्योंकि कबीर बेस्ट प्लेयर होता है। लेकिन मैच शुरू होने के बाद कबीर को बॉल पास करने के बावजूद भी वो गोल नहीं कर पाता है और मैच के दौरान एक प्लेयर जख्मी हो जाता है, जिसके बाद बाहर बैठे सिद्धार्थ को कोच कहने लगते हैं कि अब तुम्हारी वर्जिनिटी ब्रेक करने का टाइम आ गया है, यानी कि अब उसे खेलना है। अब ये सुनने के बाद सिद्धार्थ हैरान हो जाता है क्योंकि आज से पहले तो उसे कभी खेलने का मौका नहीं मिला। अब सिद्धार्थ मैदान में उतर जाता है और जब बॉल उसके पास आती है तो सभी उसे कबीर को पास करने के लिए कहते हैं, लेकिन सिद्धार्थ कंफ्यूज हो जाता है और उसी कंफ्यूजन में वो गोल कर देता है और इस तरह से आईएसएम स्कूल जीत जाती है। सभी प्लेयर्स और लड़कियां खुशी के मारे चिल्लाने लगते हैं और वहीं पर नताशा अग्रवाल भी होती है जो सिद्धार्थ के पास आने लगती है, लेकिन तभी सिद्धार्थ वहां से गायब हो जाता है क्योंकि वो एक इंट्रोवर्ट लड़का है, लड़की उसे दूरी बनाकर रखता है। अब मैच जीतने के बाद कबीर और उसके दोस्त आपस में बात करते हैं कि कैसे सिद्धार्थ ने गोल करके उन्हें मैच जिता दिया, लेकिन उन्हें तो हमेशा ही सिद्धार्थ पढ़ाकू और सिली टाइप का लड़का लगता था। अब जीत की खुशी के अंदर कबीर के दोस्त फ्राइडे पार्टी की बात करने लगते हैं और इसके लिए वह सिद्धार्थ को भी पूछते हैं, लेकिन सिद्धार्थ उन्हें मना कर देता है। वो इनके साथ पार्टी करे इससे तो अच्छा वो अपने घर पर ही रहना पसंद करेगा, क्योंकि वो उनके साथ ना तो ड्रिंक करना चाहता है और ना ही आवारागिरी। लेकिन अब सिद्धार्थ के गोल करने की वजह से लड़कियों से लेकर लड़के सबकी नज़र उस पर होती है, सब उसकी तारीफ करने लगते हैं, उसकी ही बातें करने लगते हैं, लड़कियां उसे प्रपोज करने लगती है और ये देखकर सिद्धार्थ को बहुत अजीब लगता है। और सिद्धार्थ अपने भाई आदि को बताता है कि कबीर और उसके दोस्तों ने उसे फ्राइडे नाइट पार्टी के लिए इन्वाइट किया है, लेकिन उसे नहीं जाना है। आदि कहता है कि तुमने गोल किया इसीलिए फेमस हो गए और ये तुम्हारे लिए अच्छा मौका है, तुम्हें फ्राइडे नाइट पार्टी के लिए जाना चाहिए। तब सिद्धार्थ कहता है कि आठ साल हो गए मैं स्कूल के अंदर हूँ, लेकिन कभी किसी ने मेरी तरफ इतना ध्यान नहीं दिया, लेकिन पता नहीं गोल होने के बाद ऐसा क्या हो गया। यहाँ तक कि जो स्कूल की काउंसलर होती है उन्हें भी सिद्धार्थ के गोल के बारे में पता होता है, इसीलिए वो भी उससे बहुत इंप्रेस होती है। और अभी तक सिद्धार्थ ने बाहर कॉलेज में पढ़ने के लिए एप्लीकेशन नहीं भरा है, सभी स्टूडेंट्स ने एप्लीकेशन भेज दिया है, लेकिन सिद्धार्थ काउंसलर को कहता है कि ये उनके लिए बहुत ही बड़ा फाइनेंशियल डिसीजन है, जिसे कि वही फिगर आउट करेगा कि उसे एप्लीकेशन भेजनी है या फिर नहीं। अब इसी दौरान हम नताशा की बहन नित्या को देखते हैं, जिसे कि पार्टी में आने का मौका मिल रहा होता है, लेकिन उसे भी पार्टी में इंटरेस्ट नहीं है। तभी उसकी बहन नताशा उसे बोलती है कि तुम्हें सीनियर्स की फ्राइडे नाइट पार्टी में आने का मौका मिल रहा है और इससे ज्यादा तुझे क्या चाहिए। इसी दौरान सिद्धार्थ नताशा के पास आता है और नताशा उसे बताती है कि कबीर और उसके दोस्तों ने उससे फ्राइडे नाइट पार्टी के लिए पूछा, इसीलिए वो मना नहीं कर पाई और उसके पेरेंट्स बाहर गए हुए हैं, इसी वजह से उनकी जगह पर ही पार्टी रखी है। सिद्धार्थ भी बताता है कि कबीर ने उसे भी आने के लिए कहा है, लेकिन नताशा उससे कहती है कि कबीर के साथ उसका ड्राइवर आ रहा है, इसीलिए वो उसके साथ लॉन्ग ड्राइव पर नहीं जा पाएगी। तभी सिद्धार्थ उसे बताता है कि उसे ड्राइव करना आता है, उसके पास कार है और उसका तो लाइसेंस भी बन गया है, इसीलिए वो कार लेकर आ सकता है। फिर नताशा भी उसे ओके बोल देती है। इसके बाद हम देखते हैं कि आदि के काफी जिद करने के बाद सिद्धार्थ भी उस पार्टी में जाने के लिए मान जाता है, लेकिन सिद्धार्थ उससे कहता है कि तुम्हें कोई भी उल्टा सीधा काम नहीं करना है, तुम्हें मेरी बात माननी है। अब अगले दिन आदि अपने बड़े भाई सिद्धार्थ की मदद करता है कि उसे पार्टी के लिए कौन से कपड़े पहनने चाहिए और साथ ही उसे कुछ ड्रिंक वाले गेम्स की ट्रेनिंग भी देता है जो कि पार्टी के अंदर होने वाले थे। अब कबीर सिद्धार्थ को पार्टी की लोकेशन भेज देता है, जिसके बाद ये कार लेकर वहां पर पहुंच जाते हैं जो कि एक रेस्टोरेंट होता है और ये रेस्टोरेंट के अंदर जाते हैं जहां एक प्राइवेट रूम के अंदर कबीर और उसके दोस्त ड्रिंक कर रहे होते हैं। अब सिद्धार्थ और आदि भी उन्हें ज्वाइन करते हैं और सब लोग मस्ती करना शुरू कर देते हैं, लेकिन कबीर सिद्धार्थ और आदि को बताता है कि फ्राइडे नाइट पार्टी से पहले ग्लोबल स्कूल और उनके बीच में प्रैंक होते हैं ताकि फिर पार्टी में उनके बीच में कोई लफड़े ना हो।
तभी इनके ऊपर शावर से पानी गिरने लगता है, क्योंकि ग्लोबल स्कूल के लड़कों ने इनके साथ प्रैंक किया है। और कबीर, सिद्धार्थ और सभी लड़कों को रेस्टोरेंट के मैनेजर से पता चलता है कि ग्लोबल स्कूल के लड़के कहां पर बैठे हैं। अब कबीर और उसके दोस्त सब उनसे बदला लेना चाहते हैं, इसीलिए कुछ प्लान सोचने लगते हैं। और तभी आदि उन्हें एक आइडिया बताता है और ये सब सिद्धार्थ के साथ कार में बैठकर अपने साथ बहुत से अंडे लेकर उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर ग्लोबल स्कूल के लड़के होते हैं और उनके ऊपर अंडे फेंकना शुरू कर देते हैं, जिसके बाद ग्लोबल स्कूल के लड़के इधर उधर भागने लगते हैं, लेकिन यह लगातार उनके ऊपर अंडे फेंकते ही रहते हैं। लेकिन इसी दौरान जब आदि उनमें से एक लड़के पर अंडा फेंकता है तो वे अंडा गलती से एक सब इंस्पेक्टर को लग जाता है। इस वजह से सब इंस्पेक्टर को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन इससे पहले ही सिद्धार्थ अपने भाई को लेकर निकल जाता है, लेकिन वो इंस्पेक्टर लगातार इनका पीछा करता रहता है। सिद्धार्थ बहुत तेज ड्राइविंग करता है और उस इंस्पेक्टर से बचने की कोशिश करता है, लेकिन वो लगातार इनका पीछा कर ही रहा होता है। इस वजह से आदि के कहने पर सिद्धार्थ एक जगह पर कार को पार्क कर देता है और फिर दोनों कार को छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन इंस्पेक्टर भी वहां पर आ जाता है क्योंकि उसने कार को देख लिया था, लेकिन अब कार के अंदर कोई भी नहीं होता है। दूसरी तरफ सिद्धार्थ, आदि और कबीर और उसके दोस्त उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर पार्टी होने वाली है, लेकिन सिद्धार्थ पार्टी में नहीं जाता है क्योंकि उसे कार की चिंता है, इसीलिए वो कार लाने के लिए वापस जाता है। लेकिन सिद्धार्थ देखता है कि वो इंस्पेक्टर उनकी कार को टो करके ले जाता है। ये देखकर सिद्धार्थ टेंशन में आ जाता है और तुरंत इसके बारे में आदि को बताता है, लेकिन आदि उससे यही कहता है कि सुबह सब शॉर्ट आउट हो जाएगा और सिद्धार्थ को पार्टी में आने के लिए कहता है। लेकिन सिद्धार्थ उस पर गुस्सा करने लगता है क्योंकि अब उनकी कार पुलिस के पास है और अगर ये बात उसकी माँ को पता चलेगी तो उन्हें बहुत दुख होगा, क्योंकि उन्होंने तो पहले ही कार के लिए मना कर दिया था। लेकिन अब सिद्धार्थ अपनी माँ को कॉल करके उन्हें सच बताने की कोशिश करता है, लेकिन बता नहीं पाता है। वहीं आदि पार्टी को एंजॉय कर रहा होता है। दूसरी तरफ पुलिस स्टेशन में वो इंस्पेक्टर सिद्धार्थ का बहुत इंतजार करता है क्योंकि उसने सिद्धार्थ को ही देखा था और उसे लग रहा होता है कि सिद्धार्थ ने ही उसके ऊपर अंडा फेंका था, इसीलिए वो चाहता है कि सिद्धार्थ खुद पुलिस स्टेशन आए। लेकिन काफी इंतजार करने के बाद भी जब कोई भी नहीं आता है तब इंस्पेक्टर कांस्टेबल को बोलकर कार का रजिस्ट्रेशन निकलवाने लगता है, जिससे उन्हें सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। दूसरी तरफ सिद्धार्थ अपने भाई आदि के पास पार्टी में पहुंच जाता है और उस पर गुस्सा करते हुए कहता है कि उसकी वजह से अब उनकी कार पुलिस के पास है, अगर ये बात माँ को पता चली तो उन्हें कैसा लगेगा, तुम हमेशा ही कुछ ना कुछ गड़बड़ करते रहते हो और फिर बाद में मुझे झेलना पड़ता है, तुम अपनी जिम्मेदारी कब समझोगे। और इस तरह से दोनों ही भाइयों के बीच में झगड़ा शुरू हो जाता है। लेकिन आदि सिद्धार्थ को यही कहता है कि सुबह तक सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन सिद्धार्थ को बहुत टेंशन हो रही होती है, इसीलिए वो आदि को कहता है कि तुम अभी माँ को कॉल करके सब कुछ बताओ। लेकिन आदि अपनी माँ को कॉल करने का नाटक करता है और सिद्धार्थ को ये दिखाने की कोशिश करता है कि माँ आकर सब कुछ देख लेगी, इसीलिए सिद्धार्थ भी थोड़ा रिलैक्स हो जाता है और नताशा के साथ पार्टी एंजॉय करने लगता है। और इसी दौरान नताशा सिद्धार्थ के नजदीक आ जाती है क्योंकि वो उसे पसंद करने लगी है और उसे भी ऐसा लगता है कि सिद्धार्थ उसे पसंद करता है। और जब वो उसे किस करने ही वाली होती है तब सिद्धार्थ उसे बताता है कि उसके लिए उसके अंदर कोई भी फीलिंग्स नहीं है, लेकिन हाँ वो उसकी रेस्पेक्ट करता है, उसे एडमायर करता है और उसने उसकी लाइफ के अंदर उससे खूबसूरत लड़की नहीं देखी है। दरअसल इंग्लिश क्लास के अंदर जब नताशा ने अपनी पोएम पढ़कर सुनाई थी तब उस पोएम के अंदर जो थॉट्स थे उनसे सिद्धार्थ अपने आप को रिलेट कर पा रहा होता था और सिद्धार्थ को लग रहा होता था कि वो नताशा के थॉट्स थे और वो भी उस पॉइंट के हिसाब से ही सोचता है, लेकिन नताशा उसे बताती है कि वो उसकी बहन नित्या के थॉट्स थे। इसी बीच जब आदि अपनी माँ से बात करता है तब आदि की माँ को शक हो जाता है कि कुछ तो लफड़ा हुआ है, इसीलिए वे कहती है कि उनका काम भी खत्म हो चुका है और वो ढाई घंटे के अंदर घर पर आ रही है। इस दौरान सिद्धार्थ अपने भाई को कहता है कि उसे उस पर गुस्सा नहीं होना चाहिए था, मैं हमेशा अपने इश्यूज का गुस्सा तुम पर निकालता आ रहा हूँ, तुमने आज जो कुछ भी किया बिल्कुल सही किया, बस कार को छोड़कर। और आदि भी अपने भाई से माफी मांगते हुए कहता है कि उनकी माँ जो भी करती है उनके लिए ही करती है, लेकिन उसकी वजह से आज उनकी कार पुलिस स्टेशन में है। और आदि सिद्धार्थ को यह भी बता देता है कि उनकी माँ कुछ टाइम के अंदर घर पर आने वाली है, इसीलिए अब उन्हें जल्दी से कार को लाना होगा जो कि पुलिस स्टेशन के अंदर है। लेकिन जाने से पहले सिद्धार्थ नताशा की बहन नित्या को बता देता है कि उसके अंदर उसके लिए फीलिंग्स है, वो उसे पसंद करता है और ये सुनकर नित्या भी स्माइल करने लगती है। और इसके बाद आदि को पता चलता है कि उसका भाई सिद्धार्थ तो हमेशा ही नित्या को पसंद करता था, ना कि नताशा को। अब दोनों भाई हिम्मत करके पुलिस स्टेशन पहुंच जाते हैं, जहां सिद्धार्थ सब इंस्पेक्टर से माफी मांगते हुए कहता है कि सर आपको अंडा गलती से लग गया। तब इंस्पेक्टर भी कहता है कि अगर मैं तुम्हें दो चमाट मारूं और फिर सॉरी बोलूं तो क्या तुम्हें चलेगा, तुम्हें एक दिन तो लॉकअप के अंदर रहना होगा। तब सिद्धार्थ कहता है कि सर मैं एक स्टूडेंट हूँ, मेरा एडमिशन नहीं होगा। इंस्पेक्टर कहता है कि अगर तुम्हें लॉकअप में नहीं रहना है तो इसके लिए तुम्हें पुलिस की रेस्पेक्ट करनी होगी। अब ये सुनने के बाद सिद्धार्थ इंस्पेक्टर को रिश्वत देने की कोशिश करता है, लेकिन तभी आदि आकर उसे रोक लेता है और वह सब इंस्पेक्टर को बताता है मैंने आपके ऊपर अंडा फेंका था। और सब इंस्पेक्टर के पूछने पर वह बताता है कि हम पास के रेस्टोरेंट में खाना खाने गए थे, जहां कुछ दोस्तों ने हमारे साथ प्रैंक कर दिया था और फिर बदला लेने के लिए हमने उनके ऊपर अंडे फेंके, लेकिन गलती से मेरे हाथ से अंडा आपको लग गया और आपकी नजर भी मेरे भाई के ऊपर गई, इसीलिए आपको लगा कि उसने ही आपके ऊपर अंडा फेंका है। मेरे भाई ने तो मुझे रोकने की भी कोशिश की थी, लेकिन मैंने उसे मना कर दिया और वो मेरा आरोप अजीब तरीके से अपने ऊपर ले रहा था। सर आप प्लीज मुझे सजा दीजिए, मेरे भाई को और कार को छोड़ दीजिए। अब आदि की बातें सुनने के बाद इंस्पेक्टर कहने लगता है कि तुमने ये फर्स्ट टाइम किया है, इस वजह से छोड़ रहा हूँ, लेकिन आगे से कभी ऐसी गलती दोबारा से नहीं होनी चाहिए। अच्छे घर के हो, ऐसा काम करो जिससे तुम्हारी माँ को तुम पर गर्व हो। ये कहते हुए इंस्पेक्टर उन्हें कार दे देता है और इस तरह से आदि की समझदारी की वजह से उन्हें अपनी कार वापस मिल जाती है और ये अपनी माँ से पहले ही घर पर पहुंच जाते हैं। और जब कुछ टाइम के बाद उनकी माँ आती है तो वे सिद्धार्थ से पूछने लगती है कि एक रात में ही ऐसा क्या हो गया, मुझे सच जानना है। तब सिद्धार्थ सच बताने लगता है कि शुरुआत मैच से हुई थी, लेकिन तभी आदि कमरे से बाहर आकर बताने लगता है कि शुरुआत मैच से नहीं बल्कि एक लड़की से हुई थी, क्योंकि वह अपनी माँ को सब कुछ शुरू से बताना चाहता है। लेकिन सिद्धार्थ नहीं चाहता है कि आदि उनकी माँ को उस लड़की के बारे में बताए जिसे कि वो पसंद करता है। लेकिन आदि तो माँ को फोटोज भी दिखाने लगता है और फोटोज देखकर उनकी माँ पूछने लगती है कि ये लड़कियाँ कौन है। आदि और सिद्धार्थ के बीच में हमेशा लड़ाई झगड़े होते रहते थे और सिद्धार्थ सिर्फ अपने तक ही रहता था, उसे कोई भी पसंद नहीं करता था, लेकिन एक गोल ने उसकी लाइफ बदल दी। और जब दोस्तों की मौज मस्ती के बाद इनके ऊपर मुसीबत आई, तब दोनों भाइयों ने एक साथ मिलकर एक दूसरे का साथ दिया, जहां बड़े वाले ने तो अपनी हिम्मत दिखाई और छोटे वाले ने अपनी समझदारी। और दोस्तों इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों इस मूवी की कहानी आपको कैसी लगी और हमारा एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा, आप comment section में ज़रूर बताना। और इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।